हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? मैं हूं आशीष गुर्जर, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है हमारे YouTube channel the Gurjar Guru पे। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने सीखा था इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज के बारे में। अगर वो अभी भी नहीं आपने देखा है तो मेरी प्लेलिस्ट में जाइए और वो वीडियो पहले देख लीजिए। आज हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज नंबर 1.3 के बारे में। So let's begin. Question friends, fourth question में हमें बोला क्या गया है, find the Laspeyres, Paasche and Fisher's index number, Fisher's index number, sorry, Laspeyres, Paasche and Fisher's index number हमें फाइंड करना है। सेम क्वेश्चन है, 2014 को बेस लेना है, 2015 जो है हमारा वो क्या रहने वाला है, करंट ईयर रहने वाला है। बट यहाँ पे कुछ अलग है। देखो आइटम तो ठीक है हमारे पास ए बी सी डी दे के रखा है, यूनिट जो है ना वो देखो केजी केजी क्विंटल डजन, ठीक है, बट ये जो केजी है ना उसके आगे 20 लिखा है, बस ये अब यहाँ से देखना पड़ेगा आपको। ये 20 लिखा है बट मुझे 20 का नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ 1 केजी का प्राइस चाहिए। इसका मतलब ये जो दोनों प्राइस दिया है वो दोनों प्राइस 20 केजी के हो गए। सो फ्रेंड्स, अब अगर हमें उसको 1 केजी में कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, तो सिंपल फंडा है, अगर 2014 में 80 रुपीज टोटल 20 केजी का है तो 80 डिवाइड बाय 20 कर दो, पर केजी कितना मिल जाएगा, 4 रुपीज। 120 डिवाइड बाय 20 कर दो कितना हो जाएगा, 6 रुपीज। सिर्फ और सिर्फ प्राइस में ही डिवाइड करना है, क्वांटिटी में नहीं, ठीक है। अब हमें एक और चीज देखनी है कि यहाँ पे तो केजी है, चलो देख लिया, अब वही आइटम में क्वांटिटी में भी क्या होना चाहिए, केजी ही होना चाहिए। अगर केजी नहीं है तो दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करना पड़ेगा। सर कैसे, देखो ये जो बी है ना उसमें यहाँ पे केजी है बट यहाँ पे क्या है, ग्राम, यहाँ पे भी क्या है, ग्राम। तो या तो ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर दो या तो केजी को ग्राम में कन्वर्ट कर दो। यहाँ पे इजी कौन सा रहने वाला है, तो जो ग्राम है ना उसको केजी में कन्वर्ट कर दो, ये बहुत सिंपल रहने वाला है। डिवाइड बाय 1000 कर दो, 2400 डिवाइड बाय 1000 करेंगे 2.4 एंड 4000 डिवाइड बाय 1000 करेंगे तो 4 आ जाएगा। सो ये हो गया, ठीक है ना। उसके बाद जो है ना वो क्विंटल है। याद करो friends, 1 quintal equals to how many KG, तो 100 केजी होता है। याद रख लो, दिमाग में बिठा दो, ये बहुत काम में आने वाला है नाउ, ठीक है। तो इन दोनों प्राइसेस को अब मुझे 100 से डिवाइड करना पड़ेगा। ऊपर देखो नहीं डिवाइड करना पड़ा, क्यों? क्योंकि वहां पे 1 केजी की ही डिटेल देके रखी थी नाउ, और यहाँ पे दोनों केजी है, इसलिए मुझे क्विंटल को केजी में कन्वर्ट करना पड़ा। फिर यहाँ पे डजन है, ठीक है फ्रेंड्स, पर यहाँ पे पीसीज है, तो या तो पीसीज को डजन में कन्वर्ट कर दो या तो डजन को पीसीज में कन्वर्ट कर दो। तो यहाँ पे देखो 35 पीस है, 35 डिवाइड बाय 12 करोगे नहीं होगा, पॉइंट में आंसर आएगा। वो तो पता ही है ना आपको, एक डजन में 12 पीसीज होते हैं। सो अब हम डजन को पीस में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे 12, अ, अरे, अ, डजन है वहां पे कितना हो जाएगा, 12 पीस हो जाएगा। और इन दोनों प्राइसेस को मुझे 12 से डिवाइड करना पड़ेगा। Is it clear friends? और यहाँ पे पीसेस एज इट इज रहेंगे। आई होप कि आपको थोड़ा समझ में आया है, ठीक है। थोड़ा और क्लियर करते हैं, आ जाओ।
थोड़ी साइज़ जो फॉन्ट की है वो थोड़ी छोटी कर दी है ताकि आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाए। और फिर अभी हम जूम कर देते हैं, ये देखो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे ना मेरे पास ट्वेंटी के जी था, ठीक है फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सिर्फ के जी लिखा, यहाँ पे केजी था, ये क्विंटल को केजी में कन्वर्ट किया और डजन को पीस में कन्वर्ट किया। ये देख लो unit KG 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 and pieces मिल गया। <clears throat> चलो दूसरा, क्योंकि यहाँ पे 20 था तो मुझे 80 और 120 को 20 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो मैंने उन दोनों को 20 से डिवाइड किया तो 4 एंड 6 मिला, ठीक है। फिर ये दोनों को मुझे कुछ नहीं करना पड़ा, पर यहाँ पे 2400 ग्राम एंड 4000 ग्राम था, उसको मैंने 1000 से डिवाइड किया केजी में कन्वर्ट करने के लिए। तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पे हो गया 2.4 एंड 4 हो गया, क्लियर फ्रेंड्स। नाउ उसके बाद ये देखो फ्रेंड्स, उसके बाद ये क्विंटल था तो मैंने उसको केजी में कन्वर्ट कर दिया है, और क्योंकि वहाँ पे 100 केजी हो जाएगा इसलिए मुझे 2000 और 2800 दोनों को मुझे 100 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये मैंने दोनों को 100 से डिवाइड किया तो 20 एंड 28 मिला, ठीक है फ्रेंड्स। और ये दोनों 10 केजी 15 केजी में कोई चेंजेस नहीं। फिर डजन है, यहाँ पे पीसीज है, तो मैंने डजन को पीस में कन्वर्ट किया, तो ये देखो फ्रेंड्स पीसीज, और वहाँ पे 12 आएगा तो मैंने 48 एंड 72 दोनों को मैंने 12 से डिवाइड किया। तो ये देखो फ्रेंड्स 12 से अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो 4 एंड 6 उन दोनों का आंसर आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ भी डाउट है ना कमेंट में फटाफट लिखिए कि सर कुछ समझ में नहीं आया, फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। फिर से अब जूम हो जाते हैं, अब तो हमारे पास जैसा डेटा था वैसा हो गया है, सब में कोई ट्विस्ट नहीं है। सिर्फ ट्विस्ट क्या था, केजी को हमने ग्राम को केजी में कन्वर्ट किया, अगर केजी के साथ एक से ज़्यादा कोई वैल्यू है तो हमने उसे डिवाइड किया, ये चीज़ें ध्यान में रखनी थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, तो P1 और उसको मल्टीप्लाई करना है हमें Q0 के साथ, ये रहा Q0, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई हो गया, मतलब बहुत सिंपल था, P1 six था और ये फाइव था। अब देखो ये मैं सब में अप्लाई कर देता हूँ फ्रेंड्स यहाँ तक, तो ये हो गया और उसका टोटल भी मुझे यहाँ पे मिल गया है। अब मुझे P0 and Q0 find करना है, तो ये मेरा P0 है, उसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा, ये मेरा Q0 है उसके साथ, तो ये 20 हो गया। सेम फंडा में हाँ, पूरे कॉलम में अप्लाई कर देता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, ये आपको समझ में आ गया है। नाउ अब मुझे क्या करना है, P1 Q1 करना है, तो ये मेरा P1 है और उसको मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा Q1 के साथ, और यही चीज़ हम पूरे में कर देते हैं, पूरा Q, P1 Q1 कर देते हैं, ये पूरा P1 Q1 हो गया। और ये जो है यहाँ पे मुझे करना है P0 और उसको मल्टीप्लाई करना है मुझे Q1 के साथ, सो ये हो गया 28 और यही चीज़ हम हर एक में अप्लाई कर देते हैं, तो ये हो गया। नाउ फ्रेंड्स अब मुझे मिल गया है जो मुझे चाहिए था लास्पे पाशे फिशर के लिए total summation of P one Q zero, P zero Q zero, P one Q one and P zero Q one, इन सब का मुझे टोटल मिल गया। अब सिंपली हमें क्या करना है, तो हर एक का फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे और फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद हमें कैलकुलेशन करके आंसर सिर्फ फाइंड कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। ठीक है, देखते हैं अब आगे।
तो फर्स्टली हम तो अब देखते हैं, हम पहले लास्पेयर की बात करते हैं। लास्पेयर का formula sigma P one Q zero divide by P zero Q zero है और ये वैल्यूज यहाँ रही five forty seven point six. इसको हम डिवाइड करेंगे 388 से और मल्टीप्लाई करेंगे हम 100 से। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर क्या आएगा, हमने क्या किया तो 5 कैलसी में करते जाओ 547.6 उसको डिवाइड किया 388 से और मल्टीप्लाई किया 100 से, तो इसका आंसर हो जाएगा 141.13 हो जाएगा। आई होप कि आपको क्लियर हो गया है। ओके, कोई बड़ी चीज़ नहीं थी इसमें। अब पाशे की बात करें, थोड़ा फटाफट करते हैं। पाशे के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या है, तो वो फॉर्मूला हमारे पास पी वन क्यू वन और P zero Q zero divide करना है उससे। तो ये है मेरे पास, देखो मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पे, तो ये है 768 और उसको हमें डिवाइड करना है 548 से और मल्टीप्लाई करना है 100 से। तो ऐसा कुछ मैंने लिख दिया है, देखो फ्रेंड्स यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, अब उसका आंसर कर देते हैं। आंसर में क्या है तो 768 उसको मैंने डिवाइड किया 548 से और मल्टीप्लाई किया मैंने 100 से, तो ये आंसर हो जाएगा 140.15 हो जाएगा। नाउ अब फाइनल बंदा कौन आएगा बस भाई, तो आएगा फिशर। अब फिशर की अगर बात करें तो फिशर के लिए क्या है मेरे पास, तो फिशर के लिए फॉर्मूला है कि भाई under root Laspeyres multiply with Paasche. Laspeyres का 141.13 है, 141.13 और उसको हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, 140.15 से। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया। इसका आंसर हो जाएगा हमारा 140.64। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया हमारा पूरा सम। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अगर कोई भी डाउट है फिर से एक बार रिकेप करके देख लीजिए, फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट में लिख दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिएगा और आपके फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी उसका बेनिफिट ले सके। और अगर ऐसे ही वीडियो लगातार चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे जो नए वीडियोज़ आते हैं वो आप तक मिलते रहे। Thank you so much.